नमस्कार मैं हुमित और गैजट्सफर यू के एक नए वडियू आपका स्वागत है Realme 2 के launch के बाद बहुत सरे लोग disappoint है और होना भी चाहिए क्योंकि हमने कभी भी expect नहीं किया था कि Realme 2 में हमें Snapdragon का 450 chipset देखने को मिलेगा लेकिन एतना disappoint होने की जरुवत नहीं है HD plus display देखने को मिलता है वह 19,000 पर चार्ज कर रहा है जबकि अगर हम बात करते है Realme 2 की तो वह चार्ज कर रहा है 10,990 रुपए तो इसलिए आज हम आपके side selection के लिए कर रहा है speed test comparison इन दोनों ही फोन्स के बीच में यहां Realme 2 और Samsung के J8 के बीच में ताकि हम लोग clear हो जाएं कि हां हमें वही performance देखने को मिलेगा जो कि हम Samsung में 19,000 में मिले रहे हैं वही performance हमें लगबक 10,000 रुपए के phone में देखने को मिलता है तो चलिए अगर आप भी जाना जाते हैं दोनों ही phone की performance के बारे में और ज्यादा तो बने रहे हैं हमारे साथ इस वीडियो में जैसे कि हमने आपको बताया कि दुनों की phones में आपको मिलता है snapdragon का 450 सिबसाइट और अगर हम बात करते हैं pricing की तो 4GB RAM 64GB storage वाला variant आपको realme 2 का मिलता है 10,995 प्राइज में हम प्राइस की बाद नहीं कर रहे हैं यहां पर यहां कर रहे हैं स्पीड की बाद performance की बाद क्योंकि दुनों ही phones में आपको सेम हार्ट्वर कांफिकेंस देखने को मिल रहा है तो चलिए स्टार्ट करते हैं speed test को और speed test के first round में करने वाले हैं दुनों ही लाद सेर्ट कर याद को और स्टार्ट करें दुनों ही बाद अर श्रट कर रहा हैं कि भीम्रेए दस्टार के दिमा कर देखने कर दो बाद दुनों ही अर्ट भीम्रेश यहाँ उनाउ चैना चैनाउ Сब्सक्षापित बाद आ वाले खर रहाँ झाल झाल तो यह था फार्स राउंड जहां पर आमने देखने को मिला बोरों ही फोन आलमुस्स सेम पर्फॉर्मेंस दे रहे हैं यहां यहां पर कोछ एप्लिकेशन फास उपन होई शाम संग जीट में और कोछ एपलीकेशन फास उपन होई रियल मी टू में तो यहां पर हमें बहुत द कर दो कि दो कि अ हुआ है खोटाओं। झाल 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 तो यह था स्पीड टेस्स के बीच में आप देख सकते हैं दोनों ही फोन के फाइनल स्कोर यहां पे हमें कुछ दिफरेंट देखने को मिला इस बार समसंग का जेट थोड़ा सा फास्ट था और अगर हम बात करते हैं सेकंड राउन की तो वहां पे भी हमें जेट थोड़ा सा देखने को मिला क्योंकि हम जानते हैं कालर रोस जो कि बहुत ज़्यादा रस्पांसिव यू आई नहीं है अगर हम बात करते हैं लैक की तो काफी जादा लैक करता है और वहां पर राउन में बिल्कुल पी अच्छा देखने को नहीं मिलता है खर यह वाला सेम हम देख चु हमें दिक्कत देखने को मिलती हैं और इस प्रॉलम के वज़ेसे ही काफी लोग निराश होते हैं तो जितना जल्दी हो सके रियल्मी को इसको ठीक करना होगा ताकि वह अपना फेथ और बढ़ा सके अपनी कंजिवर की बीच में तो यही ता आज के वीडियो में उमेद आप के दिन शुम है